आज हम पके हुए चावल का बहुत ही टेस्टी चटपटा नाश्ता बनाएँगे। चावल से नाश्ता आप बहुत बनाए होंगे, लेकिन पके हुए चावल का नाश्ता आप नहीं बनाए होंगे तो इसे ज़रूर बनाएँ। ये नाश्ता बहुत ही बढ़िया बनता है। कम तेल मसाले में आप इसको आसानी से बना सकते हैं।
नमस्कार, आप सभी के मेरे चैनल पर स्वागत है। तो चलिए हम रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
नाश्ता बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक कप उबला हुआ चावल लिया है। ये पका हुआ चावल है, इसी का हम नाश्ता बनाएँगे। तो पहले इसको हम पीसेंगे। पूरे चावल को हम जार में डालेंगे। इसी में एक कटोरी दही डालेंगे। ये ताज़ा दही है, खट्टा बिल्कुल नहीं है। चावल को हमने पीस लिया है। अब इसमें हम एक कटोरी पानी डालेंगे और मिक्सी को एक बार फिर से चलाएँगे, जिससे गाढ़ा सा बैटर बन जाए। अब बैटर को हम एक बर्तन में निकालेंगे। अब इसमें हम एक कप सूजी को डालेंगे। ये बारीक सूजी है, मोटा बारीक आप कोई भी सूजी ले सकते हैं। सूजी को अच्छे से बैटर मिलाएँगे। बहुत पतला बैटर हम नहीं बनाएँगे, थोड़ा गाढ़ा बैटर बनाएँगे। सूजी मिलाने के बाद ये सूखा लग रहा है तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे। जो जार में बैटर लगा है, इसमें हम थोड़ा सा पानी डालकर निकाल लेते हैं। लगभग आधा कप पानी डाल देते हैं। पानी को अच्छे से मिलाएँगे। इतना गाढ़ा बैटर हमने बना लिया है, लेकिन अभी पूरी तरह से तैयार नहीं है। अब इसको हम 10 मिनट के लिए साइड में रखेंगे, जिससे सूजी फूल जाए। अब कढ़ाई में दो से तीन कप पानी डालेंगे। इसके बाद इसमें एक स्टैंड को रखेंगे। अब कढ़ाई पर ढक्कन लगाएँगे और पानी को उबलने के लिए छोड़ देते हैं। नाश्ते को हम इसी थाली में बनाएँगे तो इसमें थोड़ा तेल लगाकर चिकना कर लेते हैं। तेल अच्छे से लगा देते हैं, जिससे नाश्ता इसमें चिपके ना, पकने के बाद आसानी से निकल जाए। दस मिनट के बाद बैटर को देख लेते हैं। इसमें सूजी अच्छे से फूल गया है। अब इसमें हम नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार और इसी में एक पाउच ईनो डालेंगे। आप चाहें तो इसकी जगह बेकिंग सोडा डाल सकते हैं, इससे नाश्ता फूला फूला बढ़िया बनेगा। लगभग एक बड़े चम्मच पानी डालकर ईनो को अच्छे से मिला लेते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे क्योंकि बैटर हम गाढ़ा बनाएँगे। बहुत ज़्यादा फेंटने की ज़रूरत नहीं है, बस ईनो को अच्छे से मिला लेते हैं। अब बैटर पूरी तरह से तैयार है। पूरे बैटर को हम थाली में पलटेंगे। जो थाली में हमने तेल लगाया है उसी में पूरे बैटर को पलट देते हैं। पूरे बैटर को इसी थाली में डालकर सेट करेंगे। बैटर को थाली में डालकर हमने सेट कर दिया है। अब इसको हम पकाएँगे। चलते हैं गैस की तरफ।
यहाँ पर पानी उबल रहा है। अब थाली को उठाकर स्टैंड के ऊपर रखेंगे। इसके ऊपर से थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, ज़्यादा नहीं थोड़ा डालेंगे। अगर आपको नहीं पसंद है तो न डालें, इसकी जगह आप हरा धनिया डाल सकते हैं। अब कढ़ाई के ऊपर हम ढक्कन लगाएंगे और नाश्ते को 10 से 12 मिनट तक मीडियम आंच पर पकाएंगे। लगभग 12 मिनट के बाद ढक्कन हटाकर देख लेते हैं। आप देख सकते हैं नाश्ता फूलकर थाली भर गया है। अब इसमें हम तीली डालकर चेक करेंगे। आप देख सकते हैं तीली एकदम साफ निकला है, यानी कि नाश्ता पक चुका है। अब इसे हम कढ़ाई से बाहर निकालकर ठंडा करेंगे। जब ये अच्छी तरह से ठंडा रहेगा तो थाली से आसानी से बाहर निकल जाएगा। अब ये नाश्ता पूरी तरह से ठंडा हो गया है, तो पहले चारों तरफ से हम कट लगाएंगे। अब इसके ऊपर से एक प्लेट लगाकर इसको पलट लेते हैं। पलटने के बाद आप देख सकते हैं कितने आसानी से थाली को छोड़ दिया है। ये नाश्ता कितना स्पंजी बढ़िया बना है। अब इसे हम छोटे-छोटे पीस में काटेंगे, तो प्लेट से उठाकर हम बोर्ड पर रखेंगे। अब इसको हम छोटे-छोटे पीस में काट लेते हैं। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया कट रहा है। आप अपने हिसाब से इसको जैसा चाहें छोटा बड़ा काट सकते हैं। ये बहुत ही मुलायम नाश्ता बना है। अगर आपको बिना तेल मसाले वाला नाश्ता पसंद है तो आप इसको चटनी के साथ ऐसे ही खा सकते हैं, लेकिन अभी इसको हम और चटपटा बनाएंगे जिससे खाने में और भी बढ़िया लगे। तो काटने के बाद सारे नाश्ते को हम प्लेट में उठाएंगे। अब इसको हम सेकेंगे। गैस पर हमने पैन रख दिया है। पैन में लगभग एक बड़े चम्मच तेल डालकर अच्छे से गर्म करेंगे। तेल गर्म होने के बाद अब इसमें राई और सफ़ेद तिल डालेंगे। तो इसमें पहले एक छोटी चम्मच राई डालेंगे और एक छोटी चम्मच सफ़ेद तिल को डालेंगे। तिल और राई को अच्छे से भून लेते हैं जिससे राई में कच्चापन न रहे। तिल राई भूनने के बाद अब इसमें थोड़े से कटे हुए करी पत्ता डालेंगे। करी पत्ता को हल्का से भून लेते हैं। इसके बाद अब इसमें हम थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डालकर मिलाएंगे। अब सारे नाश्ते को हम पैन में डालकर सेकेंगे। सभी नाश्ते को हम पैन में रख देते हैं। नाश्ते को हम मीडियम आंच पर दोनों तरफ से सुनहरे रंग में होने तक सेकेंगे। इसको सेकने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा, बस 3 से 4 मिनट में सिक जाएगा। नाश्ता सेकने के बाद खाने में और टेस्टी लगेगा। तो इसको हम दोनों तरफ से पलट कर अच्छे से सेक लेते हैं। इसको बार-बार पलटने की जरूरत नहीं है, एक तरफ से सिक जाए तो इसे दूसरी तरफ पलट दें। अब ये नाश्ता दोनों तरफ सिक गया है, इसको हम प्लेट में निकालेंगे।
पूरे नाश्ते को हमने सेक लिया है। अब गैस को बंद करेंगे। पके हुए चावल और सूजी का नाश्ता गर्मा गर्म खाने के लिए तैयार है। नाश्ते के साथ खाने के लिए हमने नारियल मूंगफली का चटनी बनाया है। इस चटनी के साथ यह नाश्ता खाने में बहुत बढ़िया लगता है। सेकने के बाद आप देख सकते हैं कितना बढ़िया लग रहा है। ये नाश्ता बहुत ही स्वादिष्ट बढ़िया बना है और बहुत मुलायम भी है। इसको हम तोड़कर दिखाते हैं। तोड़ने के बाद आप देख सकते हैं ये अंदर से कितने जालीदार बने हैं। अगर आपको कम तेल में बढ़िया नाश्ता खाने का मन हो तो आप इस तरह से कम तेल मसाले में आसानी से नाश्ता बना सकते हैं। यह पेट भरने वाला नाश्ता है। जब आपका मन कहे तो आप सुबह शाम के नाश्ते में बना सकते हैं।